चुनावी राज्य मध्य प्रदेश में सियासी माहौल लगातार गर्म है। कांग्रेस राज्य में एक बार फिर सत्ता में आने की कोशिश कर रही है, तो वहीं बीजेपी किसी भी हाल में इस राज्य की सत्ता से बाहर नहीं होना चाहती है। इस बीच पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath ने बीजेपी सरकार के घोटाले का पर्दाफाश करने का दावा किया।
साल में मध्य प्रदेश की पहचान प्रचार, भ्रष्टाचार
उन्होंने कहा कि अड़तीस लाख की गौशाला में साढ़े चौदह लाख का कमीशन लिया गया है।
और अत्याचार से।
ये सरकार प्रचार, भ्रष्टाचार और अत्याचार की सरकार है।
शिवराज सिंह जी को मैं लोकसभा में आज अठारह साल में मध्य प्रदेश की पहचान प्रचार, भ्रष्टाचार और अत्याचार से है। शिवराज सिंह जी को मैं लोकसभा में जानता था, वो शिवराज थे। आज शिवराज नहीं रहे, ठगराज बन गए। व्यक्ति प्रदेश का या तो भ्रष्टाचार का शिकार है या भ्रष्टाचार का गवाह है। ये छिपी
झूठा आरोप पत्र, ये झूठ पत्र,
Kamal Nath के इन आरोपों के बाद बीजेपी ने प्रेस वार्ता की। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर करारा पलटवार किया।
क्योंकि आपको डर है, आपको झूठा आरोप पत्र, ये झूठ पत्र, क्योंकि आपको डर है, आपको भय है कि प्रियंका गांधी से आपने झूठ बुलवा करके ट्वीट करा दिया, झूठा पत्र जारी करके आज तक आप जवाब नहीं दे पाए। ज्ञानेंद्र अवस्थी कौन है, ज्ञानेंद्र अवस्थी कहां हैं, आज आज तक जवाब नहीं दे पाए। और प्रियंका गांधी झूठी साबित हो गई, आपका नेतृत्व पूरा झूठा साबित हो गया। और आज ये फिर सिद्ध होता है। मैं मीडिया के मित्रों को कहना चाहता हूं, जरा इसको खोल करके देखिए, ये किसने जारी किया है।
और अत्याचार से है।
इसी के साथ Kamal Nath ने शिवराज सिंह चौहान की सरकार पर ढाई सौ से ज्यादा घोटाले करने का आरोप लगाया है।
शिवराज सिंह जी को मैं लोकसभा में
बता दें, इसी साल के अंत में मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसके लिए कांग्रेस और बीजेपी दोनों आमने सामने की कांटे की टक्कर देने वाली हैं।